किसानों की आज फिर दली की जाने मारिज की तैयारी दली की सरहदों को मुक्तलिप तरीकों से कर दिया गया सीन फिर दली के कई एहम मकामात पर सकत इंतिजारी वी आई पी आलाकों के आसपास दफ़ा 144 नाफिस लेट कोरा हमले की पांच वे बर दमोरेल जी मनों से जान से आरफिया पहले कारों को पेश किया हागि स्मार्ट फोन इस की वज़ज़ से बच्चों की बिनाए में कमजूरी की शरा 13 फिसद गरश 45 फिसद दूर नजदी की नज़र में कमी से मतासिब 29 फिसद आबादी में एनक का इस्तिमाल और पेश खबरों की तफसील किसानों के दली चलो मारिश का आज दूसरा दिन है और सिंगो बार्डर पर डटे हुए किसान आज फिर दली तक पहुंचने की कोशिश करेंगे गुज़स तर शंभू बार्डर पर खूब हंगामा हुआ था और पुलीस ने मुज़ारीन को मुझार करने के लिए पाने की बोचाड और आसुगेस का इस्तिमाल किया था अंगामाराई के दौरान कई अफराद जख्मी भी हुए जिनमें पुलीस का एक डेस पी भी शामिए किसानों को रोकने के लिए दली की तमाम सरहदे सील कर दी गई है सिंगो बार्डर, टिक्री बार्डर और घाजी पूर बार्डर पर बड़ी तैदाद में पुलीस फोर्सेस तायनात है सरहद पर खारदार तारों और सिमेंट की रुकाउटे नजर आ रही है ताम किसान अपने मतालबात पर डटे हुए है उनका कहना है कि हकूमत उनके मतालबात पर संजीदा नहीं है ऐसे में किसान तमाम रुकाउटों के बावजूद आज दिल्ली की तरफ मारच करने की पूरी कोशिश करेंगे किसान दिल्ली से 200 किलोमेटर दूर शम्बू सरहद पर डटे हुए है कल की हंगा माराई के बाद आज फिर किसानों ने दिल्ली की जाने मारच की तयारी की खरियाना के आट हैसना में इंटरनेट सिर्विस 15 फरवरी तक मुद्टल रखने का ऐलान किया गया है हकूमत और किसानों के दर्मियान बादचीत रात गए तक जारी रही और बे नतीजा रही किसान पहले दिल्ली के खरीब सरहत पर जम्होने का इरादा रखते हैं और फिर मुस्तग्विल की हिकमत अमली ताय करेंगे हकूमत का कहना है कि मुजाकराद जारी रहेंगे जबकि दूसरी जानब किसान भी मुजीद मुजाकराद के लिए तयार है पिदर दिल्ली पुलीस ने दिल्ली के कई ऐह मकामाँ पर किसानों के अहतजाच के फिश नजर सक्यूरिटी के सकत इंतिजामाद की हैं जिजदान बैरिकेडिंग के साथ साथ खारदार तारे भी लगा दी गई हैं दिल्ली पुलीस की जानब से लोधी रोड और निजामोदीन दरगा के आसपा स्क्यूरिटी के कड़े बंदबस्त किये गई हैं और हिफाज़ती इंतिजामाद को मस्भूत किया गया है मसीद अफसला दे रहे हैं दिल्ली से ताविश कमार दिल्ली में किसानों का अंदोलन को देखते हुए तमाम जो बॉर्डर है उनको तो सील क्या गया है लेकिन दिल्ली पुलिस ने भी दिल्ली के अंदर अपनी पूरी तैयारिया कर लिंग है ऐसे इलाके जो बहुत सम्वेद इंशील हैं जहां पर बहुत ज़्यादा वी आईपी मूवमेंट रहते हैं उन इलाकों पर कड़ी मुस्तादी कर दी गई है ने दिल्ली जिला के बॉरडर के बॉर्डर पर हम मौझूद हैं यह वो इलाका है जो दिल्ली के एहम अंगव रहनाकों जो पर यहां दारा 144 CRPC लागों आयते हैं आप सभी से अवे नुरोध है कि इस छेतर में किसी भी तरह से एक्रित होना प्रजर्शन करनी का अरूमती नहीं है अन्य था लंगन करने वालों पर कानूनी कारवाई की जा सकती है इस तरह के जो आदेश हैं वो दिली पुलिस की तरफ से लगा दिये गए हैं और दिली पुलिस के तमाम जो जवान हैं उन्हें मुस्तायत कर दिया गया है हलाकि ने-दिलिज इलावा तमाम जो एसे इलाके हैं जो वी-ई-पी आइपी इलाकों कनेक्ट करते हैं उन इलाकों में ऐस्थाई तोर पर इस तरह के आफिस बना दिये गए हैं और वहाँ पर तमाम जो आला अदिकारी है उनको लगाया गया है कि जिससे किसी भी कोई अप्रिय घटना अगर होती है तो यहाँ पर इस बॉर्डर को तुरंत सील कर दिया जा है यानि अगर आप प्रधान मंतरी आवाज, कृषिये मंतरी आवाज, कानून मंतरी का आवाज या किसी भी बड़े लीडर के घर के तरफ रेज़िन्स के तरफ जाना चाहते हैं तो इसी रोड से होकर का आपको गुजरना पड़ेगा तो आपको सबसे पहले यहां इस फर्स लेयर से गुजरना पड़ेगा और ऐसे में दिल्ली पुलिस के जवानों को यहां तैनात कर दिया गया है या आप यहां से आगे जाने की अगर सोच रहे हैं तो बहुत नमुम्किन से बात होगी क्योंकि दिल्ली पुलिस की एक पूरी जिला हलाके में यानि आपको इस एरिय में जाना है जहां पड़ावाएश हम प्रदार मंतर आवास या पिरूशी मंतर है तो आपको पहले इस वेरिकेट से गुजरने के लिए आपको तमाम जो जवान हैं इनके सामने सही निकलना होगा और ऐसा नामुम्किन है क्योंकि जस यानि इन कैमरेल्स के जरिये दिल्ली पुलिस उन पर निगाहे बनाए हुए है यानि हर आने आने वाले व्यक्ति पर निगाहे रखी जा रही है और ऐसा ही नहीं है। कुछ कदम की दूरी के बाद एक और भिरिकेट लगा दिया गया है यानि अगर आप नए दिल्ली इलाक हैं और इन इलाकों में खास्थरूंसे आएंगे तो आपको इन त्माम भिरिकेट से गुजरना होगा। दिल्ली पुलिस पूरी तरह से तयारे अगर किसान दिल्ली में एंटर हो भी जाते हैं पहली बात तो जिस तरह के तयारे की गहीं तो नामुम्किन सा लग रहा है लेकिन अगर उसके बावजूद भी किसान एंटर हो जाते हैं तो दिल्ली के अंदर भी तमाम सक्तिया और तमा जो कोशिशे किसानों की हैं उन्हें विफल करने के लिए दिल्ली पुलिस पूरी तरह से तयार नज़र आएगी। इस दिन पुल्वामा में खो दिया था हम उनकी अज़ीम कुर्बानी को कभी नहीं बूलेंगे उनकी हम्मत हमें एक मजबूत और तरकी अपने अंदोस्तान बनाने की तरकीब देती हैं इदर दीगर लीडरान ने भी हमले में जामबाक सी आर्पिया फैले कारों को खराज अक इदत पेशकर तो है का है कि उन्यादेकारों ने अपनी जानों का नसराना जमुकश्मीर में अमून और सलामती और कानून की बालदिस्ती के लिए दी है और उनकी एक कुर्बानिया हमेशा याद रखी जाएगी इदर बारती है जनता पार्टी की जानब से भी आज लेटपूरा पलवामा में उस जगह के गुलबारी की गई है जहाँ पर खुद को शमला हुआ था पार्टी के तर्जमान अलताफ ठाकुर सीनियर लीडर शामला शर्मा और दीगर सीनियर लीडरां जिन में महमुद याक खुबा मलिक और दीगर अधिकार मौजूद थे वहाँ पर पहुँचकर उन्होंने गुलबारी की हैं और जामबा का सी आरपिया फैलकारों को खराज अकीनत पेश किया है कि यह जो काला दिन है और बेगुना हमारे जो जवान यहां पे शहीद हुए थे उसका बदला तो भारत बरश ने जो है वो लिया क्योंकि आज की जो गोर्मेंट है हमारी और जो हमारे मुल्क की सरवराई कर रहे हैं आज दुनिया में हिंदोस्तान की डेमोक्रेसी का और य जो है वो बज रहा है उसका कारण यह है कि एक बहुत ही श्यशक परदहनमंत्री और सरकार हमारे पास है और आज के इस दिन को मैंने पहले ही कहा है कि यह काला दीवस है लेकर अगर हम देखेंगे तो चवती बरिस से जम्मू कश्मीर में जो है बेगनाव लोगों का जो है खून बहाया जा रहा है आज के दिन पर मैं उन बहादर नौजमानों को सल्यूट भी करता हूं और उनके परिवार के साथ सबेदना प्रेक्ट भी करता हूं और जम्मू कश्मीर की जनता और खसूसन तोर पर कश्मीर की जनता को मैं आज के दिन पर ये मुवारक बात भी द कि रहा पे भी गौम जाए आज हम लोग बहुत भाकिशाली समझ रहे अपने आपको आज के दिन पुल्वामा आटैक के उस दोर पे हम उस जगा पे आये हैं अपने आर्मी लोग को सद्धान जली मनपूर से सद्धापुर्वक से अरपन करना चाह रहे हैं और यहां आके हम ल देश के लिए शहीद हुए है उन लोग को कभी हम भूल नहीं पाएंगे उनको तन मन से हमारा सद्धा पूर्वक सद्धान जली अरपन है नहीं बहुत सेफ्टी है सब लोग आ सकते हो उस दोर को भोलके अब नया सिलसिला शुरू करिए बहुत सेफ्टी से अपना चल रहा यहां पर हम लोग को कोई तकलिफ नहीं है यहां की जो पबलिक है बहुत हेल्पिंग पबलिक है बहुत अच्छे सभाओ के अच्छे लोग है हम लोग को कोई इशू नहीं है देश के लिए ओन लोग भी हम लोग के लिए एक रेड़ी तयार है हर वक्त हेल्प करने के लिए लिद्पूरा फुलवामा हमले की पांचवे बरसी के सलसले में जम्मो में भी एक तक्रीब उनकद हुई है जहाँ पर जम्मो कश्मीर बारती अजनता पार्टी के रियासते सदर विंदा रहना उन्होंने वहाँ पर खराज अकीदत जो जामभाग का सियार पिया फैलकार है उ उनको खराज अकीदत पेश किया और साथी साथ बारती जनता पार्टी और साथ मकामी लोगों के एक बड़ी तैदाद ने उस तक्रीब में शिरकत करते हुए जामभाग सियार पिया फैलकारों को खराज अकीदत पेश किया ये भारतीय सेना के जामभाग वीरों को पूरा देश नमन करता है देश नमन करता है अपने अमर वीर वलिदानियों को जनूने मातरी भूमी के लिए अपना सर्वस्वर्पन किया देश नमन करता है अपने उन वीर वलिदानियों के लिए जनूने अपने अदम में साखत शोर प्राकरम और उतक्रिष्ट युद्ध कोशल ये देश लग्स करते है अपने करते हैं वे समेख लेविन मन क् सek Amp